हैं। को भी अवी बंद किया जाएगा कोई भी इए जो पब्लिक गैधरिंग है। स्बोर्ट इवेंट वो इंग्लूड़िंग डा आई पियल में है zungत जाएगी। सेमिनार्स को जुश्वा लेकि जो कड़ोना वारस के लेकिन जुनकर यें इसका इस्टैड कहींना कहीं जो वैल रहा है उसको रोकने का एक ही तरीका है कि हम सोशल को बना के रखें और सोशल को बनाने के लिए कि जब इस्पोर्ट की एवेंट होती है इसे इवेंट्स वहां बड़ी वेंट है उसमें तो हजारों लोग दूर दूर से आएंगे और कहां से आएंगे किसी के कंट्रोल में नहीं रहता कोा इस तरह की कोई भी इवेंट जहां दूर दूर से रगलग डायरेशन चे डायरेक्शन चे लोग आते हैं तो उनको भी सरकार ने बेंड रखने का फैसला किया है और मैं अधरवाइस भी लोगों से अपील करना चाहूंगा कि सरकार के द्वारा दिये सिर्फ आदेशों का इंतजार ना करें कि कौन सी एक्टिविटी बेंड की जा रही है कौन सी नहीं बेंड की जा रही है कोरोना वायरेस को रोकना हम सब की जिम्मेदारी है हम सब को मिलके हर सेक्टर के लोगों से में रिक्वेस्ट करूंगा कि यह ना देखें कि सरकार ने यह चीज़ बेंड की है और यह चीज़ नहीं बेंड की है इस वक्स सोशल डिस्टेंसिंग सबसे बड़ा सॉलुशन है इसका जहां भी आ रहा है कोरिया का एक्जामपल है वहां तीस लोग वहां रोक दिये गए उन्होंने उनको आइसलेट कर दिया 31 आदमी जो आइसलेट नहीं हो पाया उसकी वजह से वहां दस हजार लोगों को स्प्रेड हो गया हो एक आदमी की वजह से भी वह क्योंकि कौन केरियर होगा कोई आइडिया नहीं है आप अगर इवेंट करत हैं कि बड़ी इवेंट्स, कॉन्फरेंसेज, स्पोर्ट्स के गैदरिंग्स यह सब दिल्ली में बेहन रहेंगी लेकिन किसी भी इवेंट में जहां लोगों को लगता है कि यहां डिफ्रेंट डैमेंशन से लोग आ रहे हैं और यहां कोई आइडिया नहीं है तो खुद इस कि प्रेंटिव मेजरस लिए गए प्रिवेंटिव मेजरस लिए गए वहीं इसको रेकुलेट किया दा सकता है वरना यह फैल रहा है हमने अभी अगले ओर। तक बंद करती हैं हमने सभी डियम्स और स्टियम्स को कहा है कि हेल्थ डिपार्टमेंट्स की उससे जितने ओडर सा रहे हैं को रना वारेस को लेकर पेडिमियर किता है इन सब का इस्ट्रिक्ट फॉलो कराएं पूरे अपने अपने शेत्र में नजर रखें इसके वाइलेशन म हमने जो बैन की हैं वो स्पोर्ट से रिलेटेट गैदरिंग अब बीसी से इसके किसी नई फर्मिट में आता है तो वो उनके उपर है बट स्पोर्स एक्टिविटी में जहां हजारन लोगों की गैदरिंग की संभावना होगी हम उसको बैन करेंगे सर्कार सारी चीज़ों पर नजर रख रही है जैसे जहां लगता है कि यहां भी इस पर स्टेपन कर रही है सरकार लेकिन जैसा मैंने कहा कि हर चीज में क्योंकि सिर्फ मेट्रों की बात नहीं है बहुत सारी सोशल गैदरिंग सोशल लोगों के वह हैं संपर्क तो लोग खुद इस चीज़ को अवर्ड करें ऐसी चीज़ों को अगर कोई गैदरिंग आज़ित कर रहे हैं तो उसको भी अवर्ड करें उस तरह की सिर्फ सरकार के आउडर के इंतिजार ना करें क्योंकि कोई चीज अंसेफ होती है सब के लिए ह अगर आपकी शॉप है तो आप भी डिली दिन में एक बारी डिसिंफेक्ट जरूर करेंगे बहुत सिंपल सुलुशन रहा है रहा है बन परसेंट सुलुशन से आप इसको वाइप आफ कर दीजिए साफ हो जाता है कोई मुश्किल काम नहीं है और मुझे लगा सभी लोगों को वोलिंटरी भी करना चाहिए जिनको हमने आदेश नहीं दिया उनको भी करना चाहिए मैं जैसे मनिश जी ने का एक चीज़ एड करना चाहूंगा किसी को कोई भी थोड़ेस भी सिंप्टम हो तो वह 14 दिन के लिए अपने आपको घर में रखें पबलिक के बीच में आ जा है घर के अंदर ही है वो उनके लिए जो घर की नहीं मिल सकती है तो अगर आपको कोई भी सिंप्टम में फीवर है या आपको खांसी है स्नीजिंग है तो उसके लिए आपको इमीडेटली पबलिक में जाना बंद करना चाहिए और वो सबसे इंपोर्टेंट है क्योंकि अगर मंगर तो उसकी बात बात में है हमारा इंकेंट गैदरिंग को अवेड करना है हमारा इंकेंट को एक्टिविट स्पोर्स तो अपनी प्रक्टिस कर रहा होगा उसको पर भी बढ़न करेंगा इस विप्टिंदेश वान मंग पर पीपल नहीं देखिए अभी इनिशली जो हमने स्टाट किया है कम से कम एक महेना आपमान के चलिएगा अब ऐयॉर्योंपका इंचंपल की इस देख सकते हैं वहारे रहे देश में बहुत कम कैसी हैं बिली में सिफे 6 कैसी पूरे देश में 74 से यो अचानक यजहके लिए इस रहे इतने ही बल्द के अज़ने झाल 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 झाल